नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस YouTube channel Udta Kabutar में। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि 16 तारीख को ग्वालियर से लेकर जौरा के बीच में ट्रेन जो है शुरू कर दी गई। हालांकि जौरा जो ग्वालियर से लेकर सुमावली के बीच में ट्रेन जो है पहले से ही रनिंग में थी, परंतु उसको सुमावली से जौरा के बीच में जो है एक्सटेंड किया गया। अब दोस्तों बात कुछ ऐसी है कि कुछ दिनों से कमेंट्स जो है वो भर भर के आ रहे थे, उनके द्वारा ये बोला गया है कि जो ट्रेन की टाइमिंग है उन लोगों की जो है समझ में भी नहीं आ रही है। क्योंकि दोस्तों क्या है, उसमें पब्लिक की गलती नहीं है, गलती कुछ किसी की भी नहीं है। क्योंकि इस ट्रेन को क्या है आज के चक्कर में बहुत जल्द से जल्द चालू जो किया गया, आनंद फानन में इस ट्रेन को चालू कर दिया गया, इसलिए जो है इस ट्रेन की एडवर्टाइजमेंट जो है पब्लिक तक क्लियर तरीके से नहीं हो पाई है। उसी एडवर्टाइजमेंट जो या फिर उसी क्लेरिफिकेशन को करने के लिए आज हम आपको इस वीडियो के लिए लेकर आए हैं। क्योंकि दोस्तों अभी भी लोगों के मन में कई सारी जो शंकाएं हैं वो उत्पन्न हो रही हैं कि ट्रेन का अराइवल क्या है, ग्वालियर पर ट्रेन का डिपार्चर क्या है और जो ट्रेन है उसके फेरे कितने हैं। तो इस सब चीज़ों को दूर करने के लिए आप लोगों के पास ये वीडियो जो है लेकर आए हैं। तो दोस्तों बात कुछ ऐसी है कि सुमावली से लेकर जौरा के बीच में जब ट्रेन एक्सटेंड हुई तो एक्सटेंड होने के बाद उसके जो है काफ़ी सारे टाइम्स में जो है परिवर्तन किया गया है और थोड़ा बहुत परिवर्तन नहीं हुआ है, परिवर्तन काफ़ी मात्रा में हुआ है। यानी कि कई कई जगह पे एक एक घंटे का जो है जो टाइमिंग है उसको एक्सटेंड या फिर जो पहले है उसको जो है किया गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको उसी पर ही डायरेक्ट लेकर आए हैं। सबसे पहले तो दोस्तों आप लोगों को हम क्लियर कर दें कि ये ट्रेन जो है ग्वालियर से लेकर जौरा के बीच में तीन फेरे लगाएगी। एक ही मेमू ट्रेन है, वहीं तीन फेरे लगाएगी जो कि अलग अलग नंबर से होंगे। सबसे पहले तो ग्वालियर से जब सुबह खुलेगी ये ट्रेन तब ये जीरो अठारह तिरानवे और जो वहाँ से जौरा से लौट कर आएगी तब इस ट्रेन का जो नंबर रहेगा वो जीरो अठारह चौरानवे जो है रहने वाला है। इसके बाद जो दूसरा फेरा रहेगा उसमें जीरो अठारह पंचानवे और जो जौरा से लौट कर आएगी उसका रहेगा जीरो अठारह छियानवे। इसके अलावा जो ग्वालियर से वापस अगला जो फेयर रहेगा इसका शाम के टाइम का वो रहेगा जीरो अठारह संतानवे और जो जौरा से लौट के आएगी उसका रहेगा जीरो अठारह अंठानवे। तो दोस्तों आपको क्लियरिफिकेशन हो गया होगा कि एक ही ट्रेन को जो है अलग अलग नंबरों से संचालित यहाँ पर किया जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम इसकी टाइमिंग की। टाइमिंग दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, मैं टाइम टेबल आपको जो है शेयर कर दिया है, उस शेयर के अनुसार आप देख सकते हैं। कई जगह पे जो न्यू, लोकल न्यूज़पेपर्स हैं उनमें भी जो है अपडेट हो चुका है। दैनिक भास्कर जैसे बड़े न्यूज़पेपर में भी इसको अपडेट कर दिया गया है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर जो ग्वालियर से डिपार्चर लेगी यानी सबसे पहली ट्रेन जो रहेगी यानी कि अठा वो जो जीरो अठारह तिरानवे ट्रेन जो रहेगी जो ग्वालियर से डिपार्चर लेगी वो लेगी सुबह छः बजे। जी हाँ दोस्तों, सुबह छः बजे जो है इसका डिपार्चर जो है रहने वाला है। इसके अलावा जो बिरला नगर स्टेशन पर पहुंचेगी वो पहुंचेगी नौ बजे छः बज के नौ मिनट पर, एक मिनट का जिसका हॉल्ट रहेगा बिरला नगर पर। इसके अलावा जो डिपार्चर रहेगा बिरला नगर पर रहेगा छः बज के दस मिनट का। इसके अलावा दोस्तों अगला जो रायरू स्टॉपेज रहेगा इसका वो रहेगा छः बज के बीस मिनट पर अराइवल और डिपार्चर रहेगा छः बज के बाईस मिनट पर। अब इसके जो बामर गाँव पहुंचेगी तो बामर गाँव पर इसका जो अराइवल रहेगा छः चौंतीस पर रहेगा और जो डिपार्चर रहेगा वो छः छत्तीस पर रहेगा। अंबिकेश्वर पर जो है इसका अराइवल जो है दोस्तों वो रहने वाला है, वो रहने वाला है छः पचपन पर और डिपार्चर जो है छः सत्तावन पर जो है वो रहने वाला है। इसके बाद अपना जो आगे स्टेशन आने वाला आता है कि मेन स्टेशन जो है सुमावली, सुमावली पर जो है इसका अराइवल रहने वाला है दोस्तों सात बज के सात मिनट पर और जो डिपार्चर रहेगा वो रहेगा सात बज के नौ मिनट पर। अब जो फाइनल दोस्तों रहती है, जो अपना अराइवल रहेगा जौरा के रेलवे स्टेशन पर, वो रहने वाला है सुबह आठ बजे। जी हाँ दोस्तों, सुबह आठ बजे आपकी जो ट्रेन है वो जौरा स्टेशन पर पहुँच जाएगी। अब दोस्तों वही बात कर लेते हैं कि जौरा से डिपार्चर की। तो जौरा से दोस्तों का डिपार्चर जो है वो आठ बज के पचपन मिनट पर होगा, यानी कि पचपन मिनट का हॉल्ट जो है जौरा में रहने वाला है। और हर जगह पे यानी कि मान लीजिए हर एक फेरे का एक घंटे का जो है इसका स्टॉपेज जो है जौरा पे रखा गया है। जो पहले सुमावली में होता था अब वो जौरा का जो है होने वाला है। बस दोस्तों इसमें मेरे को एक चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि अगर सुमावली ट्रेन पहुंच रही है तो उसको जौरा पहुंचने में एक घंटे का टाइम ले रहा है, यानी कि बारह किलोमीटर चलने के लिए ट्रेन को एक घंटे का टाइम लग रहा है। तो ये थोड़ा सा मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके सेकंड फेरे की। तो सेकंड फेरा जैसे कि आप देख सकते हैं, जौरा से चलेगी ट्रेन, आपको बता ही दिया मैंने, आठ पचपन जो है जौरा से डिपार्चर लेगी और ग्वालियर जो है इसका अराइवल होगा वो होगा लगभग दस बज के पचपन मिनट पे। तो आप दोस्तों क्लियर समझ चुके हैं, यानी कि दो घंटे का करेक्ट टाइमिंग जो है इसकी यहाँ पर रखी गई है। ग्वालियर में जो है अराइवल इसका दस पचपन में जो है रखा गया है। अगला दोस्तों जो ग्वालियर से डिपार्चर होगा इसका वो होगा ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर, यानी कि दोस्तों आप यहाँ पे क्लियर हो चुके होंगे कि ग्वा-, जो ग्वालियर पर इसका जो अराइवल होने वाला है वो दस बज के पचपन मिनट पर होने वाला है और जो इसका डिपार्चर होगा दोबारा से जो कि जीरो अठारह पंचानवे नंबर से होने वाला है वो होने वाला है ग्यारह बज के पचपन मिनट पर। और जो है फिर जौरा जो है इसका अराइवल हो जाएगा एक बज के पंद्रह मिनट पर, यानी कि दोपहर के एक बज के पंद्रह मिनट पर इसका अराइवल जो है जौरा पर हो जाएगा। अब, अब दोस्तों जौरा से जो है ये जीरो अठारह छियानवे नंबर से जाएगी, जो कि जो जौरा से जो है दो बज के दस मिनट पर जो है डिपार्चर लेगी और ग्वालियर जो है ये पहुंच जाएगी चार बज के दस मिनट पर। जी हाँ दोस्तों, आपने एकदम सही सुना, चार बज के दस मिनट पर ग्वालियर जो है ये पहुंच जाएगी। इसके अलावा जो तीसरा जो चक्कर लगाएगी, अपना जो लास्ट चक्कर इसका रहेगा थर्ड चक्कर, वो जीरो अठारह संतानवे के नंबर से जो है लगाने वाली है और चार बज के पच्चीस मिनट पर, जिसमें हमने सफ़र किया था, चार बज के पच्चीस मिनट पर ग्वालियर से जो है डिपार्चर लेगी और जौरा का इस पर अराइवल जो है वो छः पच्चीस होने वाला है। और वहीं आपको बता दें आपको जो इसका लास्ट चक्कर रहेगा जो जौरा से ग्वालियर के बीच में रहने वाला है वो जीरो अठारह अंठानवे नंबर से रहने वाला है और जो इसका अराइवल रहेगा जौरा से जो डिपार्चर रहेगा वो रहेगा सात बज के बीस मिनट पर और ग्वालियर जो है इसका अराइवल रहेगा नौ बज के बीस मिनट पर। अब दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। थर्ड पार्टीज जैसे कि अभी I R C T C कह लीजिए या वेयर हमारी ट्रेन कह लीजिए, उनमें अभी तक इसको अपडेट नहीं किया गया है, धीरे धीरे जो है अपडेट कर दिया गया है, कर दिया जाएगा। आप बेधड़क होकर दोस्तों जाइए, अपने सफ़र को जो है जो सुहाना है उसको बनाइए और अपने जो काम है रोज़मर्रा के उसको करने की आप कोशिश कीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो भ्रामक खबरें फैलाई जा रही हैं कि दो चक्कर लगाएगी, एक चक्कर लगाएगी, इसमें किसी प्रकार का भ्रामक नहीं है, तीन चक्कर ही दोस्तों लगाएगी। जो टाइमिंग थी वो मैंने आपको इसमें क्लियर कर दी गई हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। और दोस्तों अपने जो एक्सपीरियंस है, आपको क्या लगता है इस ट्रेन की जो टाइमिंग है वो सही है या गलत है, वो हमें कमेंट सेक्शन में बताने का कष्ट कीजिए। तो दोस्तों मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय भारत और वंदे मातरम।